Student welcome to Edubin. आज हम कर रहे हैं class six fraction exercise 7.4 का क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है find answer to the following, write and indicate how you solve them. तो पहले तो बोला है फाइंड आंसर द फॉलोइंग, इसका आंसर निकालना है। आंसर क्या बोल रहा है पहले का, is five one nine equal to four one five, ये बताना है। Write and indicate how do you solve, फिर उसको सॉल्व भी करना है, ठीक है। तो पहला पार्ट, पहला पार्ट हम करते हैं, A part is five upon nine equal to four upon five, ठीक है। पहला पार्ट देखा है, तो उसको सॉल्व करने का तरीका देखो। तो पहले हम लिखते हैं फाइव अपॉन, हमने नोट कर लिया, तो इसमें फ्रैक्शन दे रखा आपको फाइव अपॉन नाइन, दूसरा फ्रैक्शन दे रखा हमें फोर अपॉन फाइव। तो हमने देखो इससे पहले हमने क्वेश्चन में किया है कि अगर नीचे जिसको हमें कंपेयर करना है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है या इक्वल है, तीन ही केस हो सकते हैं, या तो ग्रेटर देन का होगा या स्मॉल देन का होगा या इक्वल टू का होगा, ठीक है। तीन केस बनेंगे। तो पहला केस में अगर डिनोमिनेटर इक्वल है तो हम बता सकते हैं कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। सेकंड केस में अगर न्यूमरेटर सेम है, ठीक है, तो बता सकते हैं कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। अब एक थर्ड केस आता है जिसमें न्यूमरेटर भी इक्वल नहीं हो और डिनोमिनेटर भी इक्वल नहीं हो। उस केस में क्या करते हैं हम, हम डिनोमिनेटर का एलसीएम लेते हैं। तो नाइन और फाइव का एलसीएम लेंगे हम, ठीक है। एलसीएम लेते हैं ऐसे नाइन कॉमा फाइव लिया और प्राइम नंबर से इसको हम डिवाइड करते हैं। तो फाइव से करते हैं पहले, तो नाइन ऐसे रहेगा, फाइव वन जा फाइव, थ्री से करते हैं थ्री थ्री जा नाइन, वन ऐसे रहेगा, फिर थ्री से करेंगे थ्री वन जा थ्री, तो एलसीएम लेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो एलसीएम आया हमारा फोर्टी फाइव। अब हमें क्या करना है, इसके डिनोमिनेटर में फोर्टी फाइव बनाना है, ठीक है, और इसके डिनोमिनेटर में फोर्टी फाइव बनाना है। तो नाइन को अगर फोर्टी फाइव बनाना है तो नाइन की टेबल पढ़ेंगे तो नाइन थ्री थ्री जा नाइन है, इसको कवर कर लेंगे तो क्या बचेगा फाइव, यानी नाइन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव होता है। तो फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं इसको नाइन को, तो क्या आता है हमारा फोर्टी फाइव। लेकिन हमें इसको बैलेंस करने के लिए इसको उसी से मल्टीप्लाई ऊपर भी करना होता है, ठीक है। तो ये ध्यान देना, कभी भी हम न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर इनमें से किसी एक को इक्वल करना है तो हमें दोनों न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। ये हो जाएगा सेम यहाँ पे। अब फाइव चाहिए, <clears throat> फाइव को कवर कर लीजिए, अब बचा क्या, थ्री थ्री जा नाइन, यानी अगर इसको हम नाइन से मल्टीप्लाई कर लें फाइव को तो फोर्टी फाइव आ जाएगा, क्योंकि हमें नीचे फोर्टी फाइव बनाना है, सेम बनाना है, तो सेम नंबर से हमें ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं इसको, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, यहाँ पे फाइव नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और यह फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव। अब देखो हमारा नीचे डिनोमिनेटर दोनों का सेम आ गया है, तो हम ऊपर के बेस पे इसको बता सकते हैं कौन बड़ा है और कौन छोटा है। अगर इसको कवर कर लें तो कौन बड़ा है, थर्टी सिक्स, इट मीन्स ये वाला फ्रैक्शन बड़ा है, तो कौन बड़ा है इसमें, हमारा फोर अपॉन फाइव बड़ा है, ठीक है। ये पार्ट ए था। पार्ट बी में देखिए, यह पार्ट बी, बी बोल रहा है is nine upon sixteen equal to five upon nine. बोला क्या नाइन अपॉन सिक्सटीन बड़ा है फाइव अपॉन नाइन से, सेम कंडीशन सेम है, सेम पोजिशन है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करते हैं हम, इसको सॉल्व करते हैं तो नाइन अपॉन सिक्सटीन है और यहाँ फाइव अपॉन नाइन है, ठीक है। तो नाइन सिक्सटीन और नाइन का पहले एलसीएम लेते हैं, तो थ्री से कर लेते हैं पहले, थ्री तो सिक्सटीन जाएगा तो सिक्सटीन को ऐसे ही लिख लेंगे, थ्री थ्री जो नाइन, फिर थ्री से करते हैं सिक्सटीन ऐसे ही रहेगा, थ्री वन जो थ्री। अब टू से करते हैं, टू एट जा सिक्सटीन वन, फिर टू से करते हैं टू फोर जा एट, फिर टू टू जा और फिर टू वन जा, ये बन गया हमारा। अब देखिए इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो थ्री थ्री जा नाइन, नाइन हो गया, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट टू सिक्सटीन, कितना हो गया सिक्सटीन इंटू नाइन। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्सटीन को नाइन से तो हमारा एलसीएम आ जाएगा nine six fifty four, four five nine जो nine, ten eleven twelve thirteen fourteen, तो हमारा एलसीएम आ गया वन फोर्टी फोर, ठीक है, वन फोर्टी फोर हमारा आ गया एलसीएम। अब हमें क्या करना है, नीचे वन फोर्टी फोर बनाना है सिक्सटीन के जगह और नाइन की जगह भी वन फोर्टी फोर बनाना है। तो सिक्सटीन देखो, सिक्सटीन को कवर कर लो, यहाँ सिक्सटीन को टू टू जो फोर, फोर टू जो एट, टू सिक्सटीन कवर हो गया, बचा क्या थ्री थ्री जो नाइन। इट मीन्स कि इसको अगर हम नाइन से मल्टीप्लाई कर दें सिक्सटीन को तो वन फोर्टी फोर बन जाएगा, तो उसी से हम ऊपर करेंगे इंटू नाइन। अब नेक्स्ट में नाइन की जगह वन फोर्टी फोर बनाना है तो नाइन को कवर कर लो, थ्री थ्री जो नाइन कवर कर लिया, बचा क्या टू टू जो फोर, फोर टू जो एट टू सिक्सटीन, यानी इसको मल्टीप्लाई कैसे करेंगे सिक्सटीन से, तो नीचे सिक्सटीन से कर लिया है तो ऊपर भी सेम नंबर से करते हैं, सिक्सटीन से कर देंगे। अब नाइन नाइन जा होगा एट्टी वन और सिक्सटीन नाइन जा क्या होता है वन फोर्टी फोर, यहाँ वन फोर्टी फोर आ गया। तो फिफ्टीन को सिक्सटीन को फाइव से करते हैं, ठीक है, five zero thirty zero three five five six seven eight, eighty आ जाएगा, इसका ऊपर आ जाएगा एट्टी। अगेन सिक्सटीन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा वन फोर्टी फोर, तो नीचे आएगा वन फोर्टी फोर। अब देखो डिनोमिनेटर सेम हो गया, तो बड़ा कौन है एट्टी वन, यानी ये वाला बड़ा है, तो हम कर देंगे, ठीक है, ग्रेटर देन साइन। ये आ गया B. C part, C part क्या बोल रहा है, is four upon nine equal to sixteen upon, हाँ तो ऐसा आ रहा है तो क्या लिख देंगे इसको नो, क्योंकि इसने कहा है इज इक्वल है क्या, नो लिख दिया। उस केस में इक्वल है क्या, तो इस यहाँ भी आंसर क्या हो जाएगा फर्स्ट वाले का, फर्स्ट वाले का आंसर भी हम नो लिख देंगे। Next C part, is four upon five equal to sixteen upon twenty, क्या four upon five sixteen upon twenty के इक्वल है, तो पहले नोट कर लेते हैं इसको। सी पार्ट फोर अपॉन फाइव और दूसरा है सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी, ये नोट कर लिया हमने, ठीक है। इसको सॉल्व करना है हमें। तो देखो अभी तक तो क्या था, नीचे सेम नहीं था। अब इस केस में क्या है कि ये तो चलो सिंपलेस्ट फॉर्म में है, लेकिन इसको हम पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज कर लेते हैं, तो हो सकता है कि हमें आगे एलसीएम लेने की जरूरत ना पड़े। तो फोर का टेबल में दोनों आते हैं, तो फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फाइव जा। अब यहाँ देख लीजिए फोर अपॉन फाइव है, यहाँ फोर अपॉन फाइव है, तो क्या है इक्वल है। इस केस में क्या है दोनों इक्वल हैं, तो क्या लिख देंगे येस इट इज़ इक्वल, ठीक है, इट इज़ इक्वल, ठीक है, ये इक्विवेलेंट कर सकते हैं। Next is one upon fifteen equal to four upon thirty, तो डी पार्ट है इसका वन अपॉन fifteen, one upon fifteen four thirty, one upon fifteen four upon thirty, ठीक है। इसको करते हैं पहले, तो पहले हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लाते हैं, तो इससे क्या है थोड़ा हमारा इजी हो जाएगा। टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू फाइव जा फिफ्टीन, कट गया, ठीक है। अब क्या बचा हमारा, यहाँ वन अपॉन फिफ्टीन बचा, यहाँ टू वन फिफ्टीन। तो हमें तो डिनोमिनेटर सेम करना होता है, इसमें ऑलरेडी डिनोमिनेटर सेम है, दोनों सेम है, तो इसमें हमें देखना ही नहीं है, हमें ऊपर देखना है। ऊपर कौन बड़ा है, वन टू में टू बड़ा है, तो इट मीन्स ये वाला साइन आ जाएगा। तो लेकिन इसमें क्वेश्चन बोला है कि is equal, is one upon fifteen equal to four upon thirty, तो क्या लिख देंगे, नो, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन।